Good evening friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं जो आप सबके साथ हेयर रेमेडी शेयर कर रही हूँ, ये लंबी उम्र तक बालों को रखेगी काला, उसके साथ साथ बाल होंगे घने, मजबूत, मोटे। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं winter स्पेशल इस रेमेडी को हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले मैंने लिया है एक बर्तन में पानी और उसे रखा है गैस के ऊपर, और उसके ऊपर रखी है मैंने लोहे की कढ़ाई। कोई भी लोहे का आपके पास छोटा सा बर्तन हो तो उसे रख दें, या तवा हो तो उसे भी रख सकते हैं। उसके बाद हम इसमें जो पहली चीज़ डालेंगे वो डालेंगे सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल। यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल का ही यूज़ करें बेस्ट रिजल्ट्स के लिए। लगभग मैंने दो से ढाई चम्मच मस्टर्ड ऑयल लिया है। मैं यहाँ पर सिर्फ अपने लिए एक टाइम का बना रही हूँ, आप चाहें तो थोड़ा सा ज़्यादा बनाकर भी रख सकते हैं। ठीक है, इसे बनाने में कोई ज़्यादा देर नहीं लगेगी। उसके बाद हम इसमें जो पहली चीज़ डालेंगे वो डालेंगे आंवला पाउडर। आंवला पाउडर कोई प्योर हो इस बात का ध्यान रखें, या फिर घर में बना हुआ बेस्ट रिजल्ट के लिए। आंवला बालों को जड़ों से काला, लंबा, घना, मजबूत बनाता है। अब इसमें जो हम दूसरी चीज़ डालेंगे वो डालेंगे jatamasi पाउडर। jatamasi जो कि प्री मेच्योर ग्रे हेयर को ट्रीट करने के साथ साथ बालों को बहुत ही तेज़ी से बढ़ाता है। ठीक है, अगर फिर भी आपके पास jatamasi नहीं है तो आप उसके बदले भृंगराज पाउडर ले सकते हैं। लगभग एक चम्मच डालेंगे आंवला पाउडर, छोटा चम्मच, एक छोटा चम्मच डालेंगे भृंगराज पाउडर, और लगभग आधा चम्मच के जितना हम यहाँ पर डालेंगे रतनजोत। रतनजोत जो कि एक नेचुरल डाई का काम करती है, बालों को जड़ों से काला बनाती है। ठीक है, भरोसा न हो तो आप करके देखें या फिर गूगल सर्च करके देखें। मैंने क्या किया, थोड़ा सा ये मोटा था तो मैंने हाथों से, ये हाथों से ही हल्का सा बिल्कुल पाउडर बन जाता है, चाहे तो इसे कूट भी सकते हैं। अब मैंने इसमें रतनजोत डाल दिया है। अब इसे क्या करेंगे, हम पाँच से सात मिनट तक इस तरह से डबल बॉइलिंग मेथड से गरम करेंगे। पर इसे कैसे लगाना है ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहें। छोटा सा वीडियो है। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें, अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। अब ये हल्का गुनगुना ही आपको अपने बालों के जड़ों में लगाना है, छानने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप छान सकते हैं, पर ज़रूरत नहीं है। हल्का गुनगुना बालों के खास करके जड़ों में अच्छी तरह से लगा लें। हो सके तो ओवरनाइट रखें, अगर ओवरनाइट रखना है तो शावर कैप पहनकर सोएं। ठीक है।
अगर आप ओवरनाइट रखना नहीं चाहते हैं तो कम से कम तीन से चार घंटे ज़रूर रखें। उसके बाद बिल्कुल किसी माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को वॉश करें, वीक में दो से तीन बार, और फिर मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। अगर आपने इसे ज़्यादा बनाया है तो किसी ग्लास बॉटल में भरकर रख सकते हैं।